Dainik Savera, अंधेरे से उजाले की ओर।
अमेरिका में कंसास राज्य के रॉलैंड पार्क शहर में एक पुलिस ऑफिसर ने एक नई मिसाल पेश की है। उसने चोरी के आरोप में पकड़ी गई एक महिला को चोरी का सामान खुद खरीद कर दे दिया और इसके लिए उसने पूरे उन्नीस हजार रुपए खर्च किए। जानकारी के मुताबिक रॉलैंड पार्क के पुलिस ऑफिसर Mark Angravel को स्थानीय वॉलमार्ट स्टोर में चोरी की सूचना मिली। वहां एक महिला को चोरी करते पकड़ा गया था। पुलिस ऑफिसर एंग्रावेल ने देखा कि आरोपी महिला से पेशेवर चोर जैसा व्यवहार किया जा रहा था। महिला का नाम Sarah Robinson था। एंग्रावेल ने जब महिला से बात की तो उसे पता चला कि वह छह बच्चों की मां है। 2011 में उसके पति की मौत हो गई थी, तभी से यह परिवार संघर्ष कर रहा है। घर ना होने की वजह से वे अपनी कार में रहते थे, लेकिन वह भी कुछ दिन पहले चोरी हो गई। रॉबिन्सन ने बताया कि वह अपने बच्चों के लिए बेबी वाइप्स, शूज और डायपर चुरा रही थी। उसकी दास्तां सुनने के बाद एंग्रावेल का दिल पसीज गया। वह तुरंत उस दुकान में गया और जो जो चीजें उसने रैक से उठाई थी खरीद लाया और उस मजबूर मां को थमा दिया। एंग्रावेल ने कहा कि वह एक मजबूर मां थी जो बहुत मुश्किल दौर से गुजर रही थी। मेरे भी दो बच्चे हैं, इसीलिए वे उस मां की भावनाएं समझ सकते हैं। Bureau report, Dainik Savera TV.